हाँ तो दोस्तों देखिए, आज हम एक ऐसे बुक के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसे लोग पढ़ने के बाद अपनी आंखें खोल लेंगे। जी हाँ, बहुत ही इम्पोर्टेंट बुक है। इस बुक का नाम है sambhog se samadhi ki ओर। जी हाँ, sambhog se samadhi ki ओर। और ये किनका फोटो है? Aacharya rajnish osho जी का। उन्हीं द्वारा यह बुक लिखित है और उनके सारे जो 18 प्रवचन दिए गए हैं इस बुक में, स्पेशलिस्ट युवाओं के लिए, जो युवा होते हैं उनको कैसे अपने जीवन, जो आप संभोग, जिस संभोग की आप बात कर रहे हैं ना, वो संभोग नहीं, यहाँ पे उनका अर्थ कुछ दूसरा लिया गया है। यह एक सामान्य व्यक्ति के समझ के स्तर की बुक नहीं है, लेकिन एक सामान्य व्यक्ति का आदमी इस स्तर के बुक को समझने के लिए चेष्टा कर सकता है। इसके अंदर वे सारे गुण दिए गए हैं जो कि एक सामान्य व्यक्ति के पास नहीं होता है। कोई भी व्यक्ति जो अपने आप को विशिष्ट बनाना चाहते हैं, ठीक ना, समाज से अलग कुछ करना चाहते हैं हट के, तो प्लीज़ ये बुक आपको काफ़ी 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 फायदा देगा। जो दार्शनिक किस्म के आदमी हैं हमारे समाज में, ठीक ना, दर्शन से जुड़े बातों को अच्छा लगता है उन्हें, जीवन क्या है, संबंधन क्या है, प्रज्ञा क्या है, ज्ञान क्या है, विजडम क्या है, वे लोग प्लीज आपको ये बुक एक बार स्टडी कर लेनी चाहिए। आइए मैं बुक को शुरुआती तौर से दिखाता हूँ। देखिए, sambhog se samadhi ki ओर, ये osho जी का फोटो है, ठीक। osho जिनका वास्तविक नाम Aacharya rajnish था। ये बुक को मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। देखिए, बुद्ध के प्रवचन इस बुक में काफ़ी दिए गए हैं, महात्मा बुद्ध जो थे, ठीक ना। अब देखिए, मैं यहाँ का प्रथम पृष्ठ से लेकर के आपको सारा का सारा अंतिम पृष्ठ तक दिखाऊंगा एक झलक। देखिए, osho जी का फोटो है, Aacharya rajnish, अब ये नहीं रहे, ठीक। तो ये देखिए, यहाँ पे मैं इनका अध्याय दिखा दूंगा और प्राइस भी बता दूं। अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो आपको प्राइस ज़्यादा नहीं, आपको प्राइस देने पड़ेंगे अढ़ाई सौ रुपये या दो सौ तीस रुपये। लेकिन आपकी जो सोचने की कला है ना, वास्तविक जीवन, जीवन क्या है, मानव जीवन, वो आपको ये बुक अच्छी तरह समझा देगा। देखिए, sambhog se samadhi ki ओर पहले 5 चैप्टर हैं। संभोग परमात्मा का सृजन, उसके बाद संभोग सह शून्यता की झलक, संभोग समय शून्यता की झलक, समाधि, और उसके बाद फिर समाधि। उसके बाद इधर आ जाते हैं हमारे युवा और यौन, युवा और यौन, इसमें 9 चैप्टर हैं, ठीक। आप देख सकते हैं यौन जीवन का ऊर्जा आयाम, युवक चैप्टर 2 में क्या है, युवक और यौन, 3 नंबर प्रेम और विवाह, 4 नंबर जनसंख्या विस्फोट, 5 नंबर विद्रोह क्या है, 6 चैप्टर क्या है, युवक कौन है, युवक कौन है, रियल यूथ कौन है, युवा चित्त का जन्म, चित्त मतलब आपको मालूम ही होगा, ठीक ना।
युवा चित्त का जन्म, नारी और क्रांति, नारी एक और आयाम। उसके बाद क्रांति सूत्र में चार चैप्टर हैं, सिद्धांत, शास्त्र और वाद से मुक्ति, भीड़ से समाज से दूसरों से मुक्ति, दमन से मुक्ति, न भोग न दमन वरन जागरण। ठीक, ये देखिए टोटल 333 पेज है। आप इसे दो भाषाओं में खरीद सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश। वैसे तो हम भारत के ज़्यादा लोग हिंदी में ही पढ़ते हैं, लेकिन अगर आप नेपाल और अदर किसी कंट्री के हैं, भूटान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन या अमेरिका, थाईलैंड, मॉरिशस वगैरह किसी भी कंपनी से हैं, किसी भी देश से हैं, तो आप अंग्रेजी में इसका जो बुक है वो ले सकते हैं। सच में बता रहा हूँ, आपकी सोचने की कला बदल नहीं देना, तब बताइएगा ये बुक आचार्य osho जी को। देखिए ये कामुक चित्र दी गई है, प्रत्येक चैप्टर में आपको एक कामुक चित्र मिलेगी, लेकिन आदमी जो है ना उसकी सोच किस प्रकार होती है, सोचने की कला वो आपको पूरी तरह चेंज कर देगा। देखिए यहाँ पे मैं आपको एक दो वर्ड आपको दिखा देता हूँ। पहला चीज़ क्या किया है, संभोग से परमात्मा की सृजन ऊर्जा, मेरे प्रिय आत्मन, प्रेम क्या है। पहला ही वाक्य क्या बोला है, प्रेम क्या है, what is love. जीना और जानना तो आसान है, लेकिन कहना बहुत कठिन है। जैसे कोई मछली से पूछे कि सागर क्या है, तो मछली कह सकती है कि यह है सागर, यह रहा चारों तरफ वही, लेकिन कोई पूछे कि कहो क्या है, बताओ मत, तब यह कठिन हो जाएगा। ये देखिए अब दूसरा चैप्टर हम, ये देखिए संभोग सह शून्यता की झलक। ये देखिए इधर कामुक चित्र दी गई है। ये सूर्य मंदिर जो है कोणार्क और तंजानिया जो Madhya Pradesh में मंदिर है, खजुराहो का मंदिर, उन सभी से ये कामुक चित्र ली गई हैं। तो जितने भी चैप्टर हैं उन सभी में आपको कुछ ऐसे झलक दिखाई देंगे ना, जो आपकी दिव्य दृष्टि को खोल देंगे, एक प्रकार से आंखों की दिव्य दृष्टि को चमका देंगे। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे विशेष रूप से आपको ये चैप्टर पढ़ने के लिए कहूँगा। ये देखिए युवा कौन है, युवक कौन है, पेज नंबर 213। चलिए हम आपको एक झलक दिखा देते हैं आपको, ठीक है ना, ताकि आप जो भी व्यक्ति कुछ इस दुनिया से कुछ अलग दुनिया में जाना चाहते हैं, मतलब अलग दुनिया का मतलब कि व्यक्ति दो प्रकार के होते हैं। जीवन जो है, व्यक्ति का जीवन दो प्रकार का होता है, एक आध्यात्मिक जीवन और एक भौतिक जगत। तो भौतिक जगत में तो लगभग सभी व्यक्ति जी ही रहे हैं, हम लोग जो जी रहे हैं लगभग सभी व्यक्ति भौतिक जीवन में जी रहे हैं, लेकिन आध्यात्मिक जीवन में केवल कुछ प्रतिशत लोग ही जा पाते हैं, zero point zero five two percent ही जा पाते हैं, ठीक ना।
तो देखिए, युवक कौन है? मेरे प्रिय आत्मन, युवक के लिए कुछ भी बोलने से पहले यह ठीक से समझ लेना जरूरी है कि युवक का अर्थ क्या है। आपने कभी पढ़ा ही नहीं स्कूल में कि युवक क्या होता है, यूथ किसे कहते हैं। हम तो सिर्फ जानते हैं कि जो 18 साल से बड़ा हो गया, किशोर अवस्था में पहुंच गया, उसे युवक कहते हैं। लेकिन वास्तविक युवक किसे कहते हैं? What is real youth? Real youth जो होता है वह कौन है? यह आपकी किसी भी विश्वविद्यालय में कहीं भी यह तालीम आपको नहीं दी जाएगी, कहीं भी यह शिक्षा नहीं दी जाती है जो osho जी ने दिया है। आप इन सब महान व्यक्तियों की जो अक्सर मैं बुक आपको रिव्यू में दिखाता रहता हूँ, ऐसे ही मैं कोई भी बुक को उठा के नहीं आपके सामने फेंक देता। मैं किसी भी बुक को लाता हूँ ना तो बड़ी सोच समझ के लाता हूँ, ठीक ना। यह मानव जीवन को व्यर्थ में मत गवाइए, फालतू कामों में मत बिताइए। कुछ भी टाइम मिलता है आप अपने जीवन का उपयोग कीजिए, सदुपयोग। देखिए युवक कौन है, यह चैप्टर सबसे इम्पोर्टेंट युवाओं के लिए है। उसके बाद प्रेम और विवाह क्या है। आदमी ठीक ढंग से जीने का कला नहीं जानता है और विवाह कर लेता है। वास्तव में यह जीवन नहीं है, यह तो जानवरों का जीवन है। देखिए युवा चित्त का मन, देखिए यहाँ पर भी कामुक चित्र दी गई है और आदमी को यही बुक सिखाएगा कि कामुकता क्या है, वास्तव में जो हम लोग बोलते हैं वह वास्तव में है क्या। नारी को भी यह बुक, जो स्त्री हैं गर्ल्स विशेष रूप से, वे बुक को प्लीज पढ़ लीजिएगा एक बार। किसी का अगर आप बर्थडे में जा रहे हैं तो ये बुक उसको दे दीजिए और खुद भी पढ़िए। आपके जीवन जीने की कला ना बदल दी ना तो फिर बोलिएगा यार, सच बता रहा हूँ, आपको जीवन जीने की अदा बदल देगी, कला बदल देगी, नारी और क्रांति। अब चलिए मैं आपको बुक का एंड दिखा दूंगा और यहाँ पे मैं अपनी वीडियो एंड करूँगा। देखिए अंतिम बातें बताई, मेरी बातों को इतनी शांति और प्रेम से सुना, जो लेखिका बोल रही हैं, ठीक ना, osho जी की बातों को उन्हीं ने सारा कुछ रिटर्न किया है। ये रहा हमारा बुक का अंतिम, और यहाँ पे दी गई है osho जो यह बुक दिल्ली से पर, अगर आप किसी भी चीज़ को कठिनाई होती समझने में तो यहाँ पे दिए गए हैं सभी उनके समझने के लिए आसान आसान करके दिए गए भाषाओं में, ठीक। osho इंटरनेशनल जो है मेडिटेशन आपको मालूम ही होगा अगर आप osho की बातों को गौर करते होंगे। काफ़ी जो जितने भी दर्शन से जुड़े व्यक्ति हैं, प्लीज़ आपको बता रहा हूँ, ये बुक काफ़ी आपके दिमाग को खोल देगा। यह मैं आपको भौतिक जगत की बातें नहीं बताने जा रहा हूँ, ठीक ना, आपको मैं आध्यात्मिक जगत की यह बुक और ले जाएगी। देखिए इम्पोर्टेंट लोगों को मैं नाम दिखा देता हूँ। osho का हिंदी साहित्य, उपनिषद, उसके बाद कृष्ण जो श्री कृष्ण थे, उसके बाद महावीर, कहाँ कहाँ से ये बातें की हैं, बुद्ध, अष्टाकाचार्य, आलोच, इतने जो जितने भी मैं यहाँ पे बातें कर रहा हूँ इन सभी को यहाँ पे बुक में सम्मिलित किया गया है।
उसके बाद कबीर जी की बातें हैं, उसके बाद मीरा की बातें हैं, मीरा कृष्ण प्रेमी मीरा, उसके बाद सांडिल्य की बातें हैं, पलटू की बातें हैं। पलटू को आप जानते ही होंगे, osho जी अक्सर पलटू का नाम लिया करते हैं। उसके बाद जगजीवन की बातें हैं, दरिया की बातें हैं, सुंदरदास की बातें हैं, धर्मदास की बातें हैं, दादू की बातें हैं। जितने भी महान महान लोग हुए उन सभी की बातों को यहाँ पे व्याख्या में बताया गया है, उनकी बातों को, अच्छे अच्छे गुणों को बताया गया है, अच्छे अच्छे गुणों को लिया गया है। तो एक सामान्य आदमी जो भौतिक जीवन को और आध्यात्मिक जीवन के बारे में कुछ नॉलेज नहीं रखता, उसे तो यह बुक हवा में उड़ जाएगी। लेकिन जो व्यक्ति अच्छी रूप से जानना चाहता है जीवन को, ठीक ना, उसके बाद उन्हें लगेगा कि वाह, वाकई में दिस इज बुक, यह एक रियल बुक है, ठीक ना। तो फिर मिलेंगे। देखिए यहाँ पे अंतिम वचन कुछ झलके दिखाए गए हैं osho की वेबसाइट में, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर, तब तक के लिए बाय। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा और इस मानव जीवन का एक सही उचित उपयोग करें, यही मेरा उद्देश्य है। और जितने भी मेरे पास ज्ञान होगा उन सभी का मैं जन सेवा और जन लोगों को जागरूक करने के लिए लगा सकूँ, यही मेरा मुख्य उद्देश्य है जब तक जीवन है। और जीवन का अंतिम उद्देश्य क्या है आदमी को मालूम होना चाहिए, मोक्ष क्या है, ठीक ना, प्रज्ञा क्या है, ज्ञान क्या है, वो सभी बातें इस बुक में आपको अच्छी तरह से समझा दिया जाएगा। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। शेयर कीजिएगा अगर आपको पसंद आए तो।